Hello students, welcome to my channel skill wave. मेरा नाम है ब्रजेश सिंह और आज हम डिस्कस करने चल रहे हैं आईटीआई 1st ईयर स्टूडेंट्स के लिए वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस subject का सिलेबस। ठीक है स्टूडेंट्स, वीडियो को अंत तक देखिए, ठीक है, और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ठीक है। सब्सक्राइब करना ना भूलिए, जिससे आगे आने वाली वीडियोस के लिए आप रेडी रहें, है ना, स्टार्टिंग से ही देखने के लिए। चलिए तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। ठीक है, देखिए आज का टॉपिक है वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का सिलेबस। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले बच्चों को बहुत प्रॉब्लम होती है कि एक्चुअल में सिलेबस है क्या, पहले कौन से मॉड्यूल को पढ़ना है, फिर क्या पढ़ना है। ठीक है, लास्ट में जब पेपर आता है तब उनको कन्फ्यूज़न होने लगती है और वो सिलेबस खोजने लगते हैं। तो इस वजह से हम लोग टॉपिक को डालने से पहले ये सोच रहे हैं कि सबसे पहले सिलेबस आप लोगों को इंट्रोड्यूस करा दें, जिस जिसके बाद हम लोग जैसे टॉपिक वाइज मॉड्यूल वाइज हम लोग सिलेबस को अपलोड करते चलेंगे, आपके लिए वीडियो लेक्चर्स ला, लाते रहेंगे। ठीक है, तो उसी सीक्वेंस में आप लोग देखते रहिएगा। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले आपको मैं ये बता देना चाहता हूँ यहाँ पे कि देखिए ये जो सिलेबस है, है ना, वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का, ये कॉमन सिलेबस है। ठीक है, सभी ट्रेड्स के लिए ये कॉमन है। First year आईटीआई 1st ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं, ये सभी ट्रेड जैसे इलेक्ट्रीशियन हो गया, फिटर हो गया, और भी जो अन्य ट्रेड हैं उनके लिए सब में ये वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस जो कि इंजीनियरिंग ट्रेड्स वाले स्टूडेंट्स जो भी होंगे उनके लिए ये कॉमन होगा। चलिए तो शुरू करते हैं। देखिए इससे पहले भी हम लोग इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के लिए सिलेबस अपलोड कर चुके हैं। ठीक है, तो उसको आप देख लीजिए अगर आप इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से हैं। आ, बाकी देखिए फर्स्ट ईयर के सिलेबस दो तरीके से कैटेगराइज जो हुआ है उसमें हम लोग क्या देखते हैं कि एक प्रैक्टिकल का हम लोगों को कवर अप करना होता है और थियरी पेपर्स कवर अप करने हैं। तो थियरी में चार पेपर होते हैं। ठीक है, तो चारों पेपर में देखिए एक तो थियरी पेपर हो गया, ठीक है, एक इंजीनियरिंग ड्राइंग हो गया, एक हो गया वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का, और एक एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का। तो आज हम लोग जो देखने चल रहे हैं वो क्या है, वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का पेपर। ठीक है, तो इसमें क्या सिलेबस है, मॉड्यूल वाइज हम लोग उसको देखते हैं। चलिए देखिए स्टूडेंट्स, फर्स्ट जो आपका मॉड्यूल है वो है यूनिट एंड फ्रैक्शन। ठीक है, तो यूनिट एंड फ्रैक्शंस में देखिए क्या है, क्लासिफिकेशन ऑफ यूनिट सिस्टम। ठीक है, यूनिट के बारे में, मात्रक के बारे में आज हम लोग देखेंगे इसमें। ठीक है, तो आ, मात्रक के बारे में ही ये यूनिट बताई गई है। इसमें पूरे के पूरे मॉड्यूल में आपको यूनिट कन्वर्जन सीखना है। ठीक है, फ्रैक्शन देखना है। देखिए फ्रैक्शन के बारे में है, है ना, जिसमें एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। उसके अलावा यहाँ आप देख रहे हैं तो देखिए फंडामेंटल और डिराइव्ड यूनिट के बारे में देख रहे हैं हम लोग। ठीक है, एफ पी एस है ना, सी जी एस, एम के एस और एस आई यूनिट्स के ये अलग अलग जो सिस्टम्स होते हैं इनको हम लोग रीड आउट करेंगे। और लास्ट में इसमें देखिए क्या है, मेजरमेंट यूनिट एंड कन्वर्जन। तो मतलब यूनिट की कन्वर्जेंस को भी यहाँ पे हम लोग सीखेंगे। ठीक है, उसके अलावा देखिए L C M H C F के बारे में देखेंगे। चलिए तो ये चीज़ें हो गई। इसी तरीके से देखिए इसमें लास्ट में है इस मॉड्यूल में डेसिमल फ्रैक्शन। ठीक है, जिसमें हम लोग addition, subtraction, multiplication and division देखेंगे और उसके बाद फिर कैलकुलेटर के थ्रू इसके हम लोग प्रॉब्लम सॉल्विंग भी करेंगे।
सेकेंड मॉड्यूल में देखिए क्या है, सेकेंड मॉड्यूल में आपको स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना है, स्क्वायर फाइंड आउट करना, ठीक है, रेशियो को समझना है ना, रेशियो एंड प्रोपोर्शंस की प्रॉब्लम्स को सॉल्विंग करेंगे और लास्ट में हम लोग परसेंटेज के प्रॉब्लम सॉल्विंग करेंगे। देखिए उसका सिलेबस ये है आपका, ठीक है, square and square roots, simple problems using calculator, ठीक है, एप्लीकेशन ऑफ पाइथागोरस थ्योरम और रिलेटेड प्रॉब्लम्स, इसी तरीके से ratio and proportion, direct and indirect proportions को हम लोग देखेंगे। स्टूडेंट्स यहाँ पे इंग्लिश में सिलेबस भले हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन इसको अब जब हम लोग पढ़ेंगे तो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पढ़ेंगे और जो इसकी पीपीटी बनेगी वो भी दोनों लैंग्वेज में ही बना के आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग अभी सिलेबस देख रहे हैं, जब इसके videos one by one sequence में अपलोड होंगे तो आपको चीज़ों को समझने में बहुत आसानी होगी, ठीक है, क्योंकि उसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में दिए जाएंगे, ठीक है। चलिए लास्ट में देखिए इसमें percentage, changing percentage into decimal, मतलब डेसिमल में कन्वर्ट करना या फिर उसको चेंज करके फिर से परसेंटेज में बदलना, ये चीज़ें हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। चलिए थर्ड देखते हैं। तो जो थर्ड मॉड्यूल में है, देखिए थर्ड मॉड्यूल में आपका है मटेरियल साइंस से रिलेटेड है, ठीक है। मटेरियल साइंस क्या होता है, जैसे आपको मेटल के स्टडीज़ करनी है, ठीक है। मेटल के स्टडी यहाँ पे कैसे करेंगे हम लोग, सबसे पहले समझेंगे मेटल क्या होता है, फिर टाइप ऑफ मेटल्स को देखेंगे, फिर फिजिकल और मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ मेटल देखेंगे, ठीक है। फिजिकल मतलब भौतिक, ठीक है, मैकेनिकल मतलब यांत्रिक। तो, तो क्या होगा, फिजिकल और मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ मतलब भौतिक और यांत्रिक गुणों को हम लोग इसमें पढ़ेंगे, ठीक है, मेटल के, धातु के, ठीक है। देखिए आगे देखते हैं, types of ferrous and non ferrous metals के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर हम लोग देखेंगे introduction of iron and cast iron, difference between iron and steel, alloy steel and carbon steel, ठीक है। चलिए properties and use of rubber, देखिए अब ये ये क्या है, ये आपका इंसुलेटिंग मटेरियल्स के बारे में भी हम लोग डिस्कशन यहाँ पे करेंगे मटेरियल साइंस के मॉड्यूल में, ठीक है। Properties and use of rubber, timber and insulating materials, और भी चीज़ें जो होंगी इंसुलेटिंग मटेरियल्स के बारे में उसको यहाँ पे हम लोग देखेंगे। मॉड्यूल फोर में देखिए क्या है, मॉड्यूल फोर में है आपका mass, weight, volume and density, ठीक है। इसकी भी आप लोग हिंदी में ही आपको लोगों को समझाया जाएगा, उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि ये द्रव्यमान है, है ना, ये भार है, ये क्या है, आयतन है, इसी तरीके से। चलिए आगे देखते हैं। तो इस इसकी थ्योरी को हम लोग देखेंगे, इसको समझेंगे कि क्या इसका एप्लीकेशन होगा अपने आईटीआई के कोर्स में, ठीक है, वो चीज़ें हम लोग देखेंगे। वर्कशॉप में इसका क्या एप्लीकेशन है वो देखेंगे। इसके रिलेटेड प्रॉब्लम्स को भी हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे। देखिए ये सब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बेसिस पे आते हैं आपके पेपर में, बहुत ईजिली सॉल्व हो जाते हैं अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान दे देंगे इसमें तो बहुत अच्छे नंबर से आप लोग इस पेपर में पास हो जाएंगे। चलिए आगे देखते हैं, मॉड्यूल फाइव हम लोग देख रहे हैं, तो स्पीड एंड वेलोसिटी की बात करेंगे और फिर एक चैप्टर जो कि आपका टेंथ में भी हो सकता है आप लोग पढ़े हो इसको, वर्क पावर एनर्जी का होता है, ठीक है। देखिए इसमें क्या है, इसमें है आपका रेस्ट मोशन, मतलब विरामावस्था और गति की अवस्था के हम लोग इसके सिलेबस को कवर अप करेंगे, ठीक है। स्पीड, वेलोसिटी, फिर होगा आगे, आगे हम लोग देखेंगे क्या difference between speed and velocity, ठीक है, वेग और चाल में क्या डिफरेंस होता है, एक्सेलरेशन, ठीक है, और रिटार्डेशन, ठीक है, त्वरण और मंदन, ठीक है। रिलेटेड प्रॉब्लम्स फिर देखेंगे किससे रिलेटेड, स्पीड और वेलोसिटी से रिलेटेड, एक्सेलरेशन से भी रिलेटेड देखेंगे। आगे देखते हैं एनर्जी, पावर और वर्क के बारे में हम लोग थोड़ी बहुत इसकी थ्योरी देखेंगे, जिसमें हम लोग मेनली देखेंगे कि पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, ठीक है, और उससे रिलेटेड उसके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। फिर देखेंगे वर्क, पावर, एनर्जी, वही चीज़ हो गया फिर से देखिए, ठीक है, H P, I H P, B H P and efficiency. देखिए H P, I H P, B H P, ये सब क्या है, ये सब शॉर्ट फॉर्म्स है। जैसे एच पी आप लोग जानते होंगे, है ना, हॉर्स पावर्स में मोटर्स होती हैं तो हॉर्स पावर ये हो गया, ये क्या हो गया, इंडिकेटिंग हॉर्स पावर हो गया, ये क्या हो गया, ब्रेक हॉर्स पावर हो गया। और इसके अलग अलग क्या डिफरेंस है, इसमें रिलेशंस क्या है, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे आगे वीडियो में, ठीक है। चलिए, और इफिशियंसी को देखेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं स्टूडेंट्स, आगे आप लोगों को है हीट और टेम्परेचर से रिलेटेड, ठीक है। तो हीट और टेम्परेचर से रिलेटेड क्या है, ये एक अपना एक अलग मॉड्यूल है, ठीक है, जिसमें हम लोग हीट और टेम्परेचर की स्टडी करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं concept of heat and temperature. फिर उसके बाद क्या देखेंगे, इफेक्ट ऑफ हीट, हीट का क्या इफेक्ट आता है ये समझेंगे हम लोग। डिफरेंस समझेंगे कि टेम्परेचर और हीट में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। फिर डिफरेंट स्केल्स के बारे में स्टडी करेंगे, जैसे आप लोग जानते भी हैं सेल्सियस स्केल में होता है, फ़ारेनहाइट स्केल होता है, केल्विन होता है, ठीक है। और फिर बाद में इसके बाद हम लोग इसका कन्वर्जन भी सीखेंगे, ठीक है, कि केल्विन को सेल्सियस में कैसे कन्वर्ट करते हैं, सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में कैसे करते हैं, फ़ारेनहाइट को क्या सेल्सियस में कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए, तो ये चीज़ें हो गई। आगे देखते हैं टेम्परेचर मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के बारे में भी हम लोग देखेंगे, मतलब कौन-कौन से यंत्र से हम लोग टेम्परेचर को मेज़र कर सकते हैं, ताप को आ, नापा जा सकता है। तो जैसे देखिए आप लोग एक बहुत फेमस वर्ड है, है ना, इस चीज़ जानते भी होंगे आप लोग, थर्मामीटर होता है ना, तो, तो थर्मोमीटर हो गया, पायरोमीटर भी होता है। देखो आजकल आप लोग देखे होंगे पायरोमीटर का बहुत यूज़ हो रहा है, जो आपका टेम्परेचर गन आ रही है, ठीक है, इस कोरोना वाले टाइम में, ठीक है, तो वो पायरोमीटर का ही एक एग्जाम्पल है जो कि रेडिएशन बेस्ड होता है, ठीक है। रेडिएशन बेस्ड मतलब दूर से हम लोग किसी चीज़ का टेम्परेचर चेक चेकआउट करते हैं, ठीक है, डिस्टेंस पे विदाउट कॉन्टैक्ट, ठीक है। चलिए, ट्रांसमिशन ऑफ हीट किस तरीके से होता है ये आप समझते हैं, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन, ठीक है। तो तीनों तरीके से ये कैसे होते हैं इसकी बहुत डिटेल्ड स्टडी हम लोग करने वाले हैं आगे चल के वीडियोस में, आपको बहुत अच्छा भी लगेगा, है ना, सीख के कि आखिर ये क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। आगे देखते हैं coefficient of linear expansion and related problems with assignment, ठीक है। आगे इसमें है कि हीट लॉस क्या होता है और हीट गेन क्या होता है, ठीक है, ये चीज़ समझेंगे। थर्मल कंडक्टिविटी एंड इंसुलेटर्स को देखेंगे, बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट, किस चीज़ का बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट, मेटल्स का और नॉन मेटल्स का। तो नॉन मेटल्स और मेटल्स का बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट के बारे में भी हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। चलो कॉन्सेप्ट, अच्छा इसी में देखो और, और एक क्या था इसी मॉड्यूल में, प्रेशर के बारे में। तो कॉन्सेप्ट ऑफ प्रेशर्स को देखेंगे, प्रेशर का क्या कॉन्सेप्ट है और उसके, उससे रिलेटेड यूनिट भी देखेंगे हम लोग, ठीक है। चलो तो ये हो गया, ये है आपका पूरा का पूरा मॉड्यूल सिक्स। अब मॉड्यूल सेवन में देखिए बेसिक इलेक्ट्रिसिटी है ना, बेसिक इलेक्ट्रिसिटी के बारे में यहाँ पे है। आप देखिए कि क्या है इसमें, इंट्रोडक्शन पहले हम लोग देखेंगे, यूज़ ऑफ इलेक्ट्रिसिटी क्या है, बहुत अच्छे तरीके से आप लोग जान रहे हैं, ठीक है। मॉलिक्यूल क्या है, एटम क्या है, ठीक है। हाउ इलेक्ट्रिसिटी इज़ प्रोड्यूस, कैसे प्रोड्यूस की जाती है, है ना, पावर प्लांट्स वगैरह में कैसे बनाई जाती है बिजली, वो देखेंगे हम लोग। आगे देखते हैं इलेक्ट्रिक करंट, जो कि जो कि एसी और डीसी टाइप दोनों टाइप के हम लोग इसमें स्टडी करेंगे कि किस तरीके से किसमें क्या होता है, ठीक है। देयर कंपैरिजन, मतलब उसका कंपैरिजन करेंगे, ठीक है। Voltage, resistance and and their units, ठीक है। आगे उसमें देखेंगे हम लोग कंडक्टर मतलब धातु, इंसुलेटर मतलब अधातु, और टाइप ऑफ कनेक्शंस मतलब सीरीज और पैरेलल कनेक्शन, ये रेजिस्टेंस के कनेक्शंस की बात कर रहे हैं ये लोग, ठीक है। ओम्स लॉ देखेंगे, relation between V, I and R, मतलब वोल्टेज, करंट और रेजिस्टेंस के बीच में, ठीक है, रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। Electric power, energy and their units के बारे में हम लोग देखेंगे, उनकी यूनिट्स को देखेंगे, कैलकुलेशन करेंगे असाइनमेंट्स के थ्रू, ठीक है। Magnetic induction, self and mutual inductance and EMF generation, ठीक है, ये देखेंगे। इलेक्ट्रिक पावर क्या होती है ये देखेंगे, एचपी जो कि अभी पीछे भी आपको बता चुका हूँ मैं, ठीक है, और एनर्जी और यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है, ये देखेंगे। चलिए आगे देखते हैं। देखिए ये ये आपका सेवेंथ मॉड्यूल कवर हो गया। एट्थ मॉड्यूल में आप हम लोग देखते हैं। देखिए एट्थ मॉड्यूल में आप लोग देख रहे हैं कि इसमें मेंसुरेशन का पार्ट है, मतलब थोड़ा मैथमेटिकल ये पूरा का पूरा पोर्शन है। जैसे देखिए इसमें क्या है, स्क्वायर है मतलब आपका वर्ग का एरिया, ठीक है, क्षेत्रफल और पैरामीटर को फाइंड आउट करना है। इसमें कैसे पता करते हैं ये सारी चीज़ें यहाँ फॉर्मूला वगैरह देखेंगे हम लोग, इससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। इस तरीके से स्क्वायर हो गया, रेक्टेंगल हो गया, ठीक है, आयत आयत जिसको कहते हैं, और पैरेललोग्राम मतलब समांतर चतुर्भुज। Area of area and sorry area and perimeter of triangle, area and perimeter of circle, semi circle, ठीक है, circular ring, section of circle, hexagon मतलब छह भुजाओं वाला, ठीक है, एलिप्स और surface area and volume of solid. अच्छा अच्छा आप देखिए सरफेस एरिया की बात कर रहे हैं तो हम लोग थ्री डी स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, ठीक है, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम तो मतलब थ्री डी स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं। जैसे सॉलिड में क्या क्या, क्यूब हो गया, क्यूबाइड हो गया, सिलेंडर हो गया, ठीक है, स्फीयर हो गया मतलब गोला आपका, और होलो सिलेंडर हो गया मतलब सिलेंड्रिकल फॉर्म में जो कि अंदर से खोखला हो, ठीक है। तो ये देखिए finding lateral surface area, total surface area, और आगे देखेंगे इसमें हम लोग capacity in litre of hexagonal है ना, कॉनिकल और सिलेंड्रिकल शेप्ड वेसल्स, मतलब ऐसे बर्तन जो कि कॉनिकल हों, सिलेंड्रिकल हों या हेक्सागोनल हों, उनमें क्या कैपेसिटी होगी, लीटर में क्या कैपेसिटी होगी उनकी, वो हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए नौवें मॉड्यूल में आपका क्या है, लीवर और सिंपल मशीन। तो सिंपल मशीन और लीवर के बारे में हम लोग यहाँ देखेंगे, जिसमें टर्म्स को डिफाइन करेंगे, एफर्ट क्या होता है, लोड क्या होता है ना, मतलब ये क्या होता है, हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, उत्तोलक, ठीक है। मैकेनिकल एडवांटेज क्या है, ठीक है, वेलोसिटी रेशियो क्या है, एफिशिएंसी ऑफ मशीन क्या है, ये देखेंगे, ठीक है। Relation between efficiency, velocity ratio and mechanical advantage, ठीक है। चलिए, तो लीवर एंड इट्स टाइप, मतलब लीवर भी देखेंगे हम लोग, लीवर क्या होता है, इसके टाइप कितने होते हैं, जैसे बेसिकली थ्री टाइप्स के होते हैं, इनके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। चलिए, और लास्ट में आपको पढ़ना क्या है, ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड। तो ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड आपको एंगल के बारे में जानकारी होनी चाहिए, एंगल को कैसे मेजर करते हैं ये हम लोग देखेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिकली रेशियो देखेंगे, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिकल टेबल देखेंगे, ठीक है, और ट्रिग्नोमेट्री की एप्लीकेशंस देखेंगे। बेसिकली एप्लीकेशन क्या होता है, बहुत अच्छे से आप लोग टेंथ में भी आप लोग पढ़ के आए हुए हैं इस चीज़ को। हाइट एंड डिस्टेंस इसका एक बेसिक एप्लीकेशन है, ठीक है। तो हाइट एंड डिस्टेंस में हम लोग ट्रिग्नोमेट्री का कैसे यूज़ करते हैं ये चीज़ हम लोग देखने वाले हैं। चलिए, तो हम लोग को स्टूडेंट्स टेन मॉड्यूल में हम लोगों ने इसको कवर अप कर रखा है, ठीक है। तो पूरा आपका जो पूरा सिलेबस है वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का, वो आपका टेन मॉड्यूल्स में डिवाइड है, ठीक है। तो वन बाई वन हम लोग मॉड्यूल को इसमें अपलोड करते रहेंगे और आप लोग इसकी स्टडी करते रहिएगा, ठीक है। तो आज के लिए ये इतना ही है, इसमें ये सिलेबस आपको कवर अप कराया गया है, ठीक है। स्टूडेंट्स, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपको ये इन्फॉर्मेटिव लगा है ये वीडियो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी बताइएगा जो लोग आईटीआई कर रहे हैं, ठीक है। Okay, thank you.